तो क्या दोनी अब विदाई मैच के दिन ही मैदान में नजर आएंगे? क्या महेंदर सिंग दोनी अब विदाई मैच के दिन ही मैदान में नजर आएंगे? अगर हां तो भारतिये क्रिकेट के लिहाज के ये अपने आप में बड़ी खबर है गुरुवार को BCCI ने बांगलादेश के खिलाफ आगामी टीडट और टेस्ट सीरीज ने टीम इंडिया का इलान कर दिया है टीडट टीम में पूर्व भारतिये कप्ताने मैस दोनी को शामिल नहीं किया गया है दादा नाम से मशूर टीम इंडिया के पूर्व कप्तान सौरव गांगली के BCCI अध्यक्ष बनते ही ऐसी खबरें थी कि वेह दोनी के सन्यास को लेकर चैन करताओं से बात की या नहीं इस बात का तो पता नहीं चला है लेकिन दोनी को लेकर इस बीच बड़ी खबर सामने आ गई है DNA में छप्ती एक रिपोर्ट के मताबिक दोनी अब टीम इंडिया के राष्ट्रिय टीम में कभी नहीं चुने जाएंगे उनका चैन राष्ट्रिय टीम में तभी होगा जब वो अपने विदाई मैच खेलने मैदान में उत्तरेंगे हाला कि इस से पहले ऐसी भी खबरे आई थी कि दोनी जनवरी में श्रीलंका या न्यूजिलेंड के खिलाफ सी रीच से मैदान में वापसी कर सकते हैं बता दें कि वर्ल्ड कप के से मी फाइनल में मिलीहार के बाद से ही दोनी टीम से बाहर चल रहे हैं इसके बाद दोनी के सन्यास लेने खबरें और तेज हो गई थी कई तरह के कयास लगाए गए कि दोनी इस दिन तो उस दिन सन्यास लेंगे लेकिन दोनी ने खुद सन्यास पर कोई बयान नहीं दिया है